जय हिंस साथियों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों के बारे में यदि आप इन सवालों के जवाब जानते होंगे तो कमेंट करके उसका जवाब ज़रूर बताएं और विडियो को अंग तक ज़रूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं आपका पहला सवाल है पेड़ पर उल्टा लटकने वाला जीव कौन सा है आपका ओपसन है ए बंदर बी उल्लू सी भालू दी चमगादर इसका सही जवाब होगा D, चमगादर आपका दूसरा सवाल है, जूंखेदी भारत के किस शेत्र में रचलित है? आपका ओप्सन है, A. उतर भारत में, B. पूर्मोतर भारत में, C. दक्षन भारत में, D. इनमें से कोई नहीं? इसका सही जवाब है, B. पूर्मोतर भारत में, आपका तीसरा सवाल है, तक्ला मकान मरूस्थल कहां स्थित है? A. रूस, B. चीन, C. जापान, D. अमेरिका, इसका सही जवाब होगा, B. चीन, आपका चौथा सवाल है, गल्फ स्ट्रीम का उद्गम कहां से होता है? आपका ओप्सन है, A. ग्रेट बैरियर रिफ, B. साउथ बिलसन, C. बंगाल की खाडी, D. मेक्सिको की खाडी इसका सही जवाब होगा, D. मेक्सिको की खाडी आपका पाँचवा सवाल है, नीलगिरी परवत की सबसे उन्ची चोटी कौन सी है? आपका ओप्सन है, A. एवरेश्ट, B. डोडा बैटा, C. अन्नामुदाई, D. महिंद्रगिरी इसका सही जवाब होगा, B. डोडा बैटा, रोजाना ऐसी ही विडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वेला आइकन ओन करनेजिए आपका छठा सवाल है, कंप्यूटर का मस्तिश किसे कहा जाता है? आपका ओप्सन है, A. मानिटर, B. कीबोर, C. सीपीउ, D. माउस इसका सही जवाब होगा, C. सीपीउ आपका साथवा सवाल है, किस देश का राष्ट्रगान सबसे लंबा है? आपका ओप्सन है, A. भारत, B. ग्रीस, C. श्रीलंका, D. पाकिस्तान इसका सही जवाब होगा, B. ग्रीस आपका आठवा सवाल है, कौन सा जीव जन्व से लेगे मृत्यू तक सोगा नहीं है? आपका ओप्सन है, A. नेवला, B. साम, C. चीन्टी, D. कंगारू इसका सही जवाब होगा, C. चीन्टी आपका नौवा सवाल है, महराणा प्रताप के घोडे का क्या नाम था? आपका ओप्सन है, A. बुलबुल, B. चेतक, C. बादल, D. हैग्री इसका सही जवाब होगा, B. चेतक आपका दसवा सवाल है, समोसा खाने से कौन सी बीमारी होती है? आपका ओप्सन है, A. कब्स, B. कैंसर, C. शुगर, D. पत्री, रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सबसक्राइब करके बेलाइकर ओन कर लिजिए इसका सही जवाब होगा, A. कब्स, आपका ग्यारावा सवाल है, किस देश ने सबसे पहले रूपए च्छापना शुरू किया था? आपका ओप्सन है, A. भारत, B. चीन, C. रूस, D. अमेरिका इसका सही जवाब होगा, B. चीन आपका बारावा सवाल है, प्रित्वी से हम चंद्रमा के कितने प्रतिशत भाग देख सकते हैं? आपका ओप्सन है, A. 15% भाग, B. 25% भाग, C. 30% भाग, D. 50% भाग इसका सही जवाब होगा, D. 50% भाग, आपका तेरह वा सवाल है, ऐसा कौन सा पक्षी है, जो भोसला नहीं बनाता है, आपका ओप्सन है, A. कोईल, B. उल्लू, C. मोर, D. कमुतर इसका सही जवाब होगा, A. कोईल, आपका चोड़ावा सवाल है, फलों की रानी किस फल को कहा जाता है, आपका ओप्सन है, A. आम को, B. लीची को, C. अंगूर को, D. कठल को इसका सही जवाब होगा, B. लीची को आपका पंदरावा सवाल है, कौन सा फूल 12 साल में एक बार खिलता है, आपका ओप्सन है, A. कमल का फूल, B. गुलाब का फूल, C. मोगरा का फूल, D. निलकुरुन जी का फूल, रोजाना ऐसे ही विडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइट करके बेलाइक बोल कर लिजे, इसका सही जवाब होगा, D. निलकुरुन जी का फूल, आपका सोलावा सवाल है, भारत की राष्ट्रिय सब्जी क्या है? आपका ओप्सन है, A. आलू, B. गोभी, C. पालक, D. टमाटरुन जी का सही जवाब होगा, A. आलू, आपका सत्रावा सवाल है, किस जानवर का दूद पीने से दिमाग टेज होता है? आपका ओप्सन है, A. उन्द का, B. गाय का, C. हाथी का, D. बक्री का, इसका सही जवाब होगा, B. गाय का, आपका अठारावा सवाल है, आप में घी डालना महावरे का सही अर्थ क्या होगा? आपका ओप्सन है, A. और भड़काना, B. आग लगाना, C. धुविधा में पढ़ना, D. दर जाना, इसका सही जवाब होगा, A. और भड़काना, आपका उन्नीसवा सवाल है, गर्म पानी पीने से कौन सी बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है, आपका ओपसन है, A. शुगर, B. बीपी, C. कब्स, D. बवासीर, इसका सही जवाब होगा, D. बवासीर, अब यह सवाल आपके लिए आप लोग इस सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में बताए, ताज महल भारत के किस शहर में है, आपका ओपसन है, A. आगरा, B. दिल्ली, C. गुजराद, D. राजस्थान, आपका सही जवाब क्या होगा, आप लोग विडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेर कर दीजिए, और चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओन कर लिजिए, धन्यवार.